आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने मैसेज की ट्यून को चेंज कर सकते हैं। उसके लिए आपको अपनी मोबाइल की सेटिंग में जाना है। जैसे आप सेटिंग में आएंगे, यहाँ पे आपको ऊपर की तरफ इसे स्क्रॉल करना है। यहाँ पे आपको देखना है एक ऑप्शन नज़र आएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, ये देख सकते हैं, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर यहाँ पे ऑप्शन शो नहीं हो रहा है तो आपको ऊपर सेटिंग का एक सर्च बार होता है, उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको लिखना है एस ओ यू एन डी, इस तरीके से साउंड, और फिर लिखना है एंड वाइब्रेशन, इस तरीके से लिखना है। लिखने के बाद आपके सामने इस तरीके से ऑप्शंस आ जाएंगे, ये ऑप्शन आ जाएगा, इसी पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आप इसे नीचे की तरफ करेंगे। नीचे की तरफ करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नोटिफिकेशन साउंड का, इस पर क्लिक करना है, क्योंकि आपके फ़ोन के अंदर किसी भी ऐप की नोटिफिकेशन या कहें मैसेज आएगा तो उसकी ट्यून आपको सुनाई देगी। नोटिफिकेशन ट्यून उसे कह, कह लीजिए या फिर मैसेज ट्यून कह लीजिए, एक ही बात होती है। तो ये आप देख सकते हैं, जैसे ये नॉन होगी तो इसी तरीके से आप इसे सेट कर लेंगे। ठीक है, जैसे मैंने कर लिया है। अब यहाँ से आप बैक चलेंगे। बैक चलने के बाद यहाँ पे नोटिफिकेशन वाला जो ऑप्शन है इसे ये कम होगा तो इसे आप फुल कर दीजिए, जैसे मैंने कर दिया है। बस आपकी जो भी मैसेज टून है लग जाएगी। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट में हमें ज़रूर बताएं।